बजनलाल सरकार में मंत्री किरूडी लाल मीना हाला कि उन्होंने इस्तिफा दे दिया अपने पद से लेकिन सरकार ने सुईकार नहीं किया ऐसे में अब आप सभी को बता दें कि वह आखिरकार नोटशीट लिखते में नजर आ रहे हैं चीयोंकि जब मंत्री नहीं है तो फिर नोटशीट किस तरह से लिख रहे हैं किंगि विदायक तो इसमें नोटशीट नहीं लिखते बल्कि उनकी डिजायर की अधार पर ही यह फैसली के जाते हैं जो भी ट्रांसवर से संबंद्द होते हैं तो हाल फिलाल इसको लेकर एक क्या कुछ अपडेट सामना आई है दिखाते हैं इस रिपोर्ट में बजनलाल कैबिनेट से इस्तिफा देच चुके डॉक्टर किरोडी लालमीना बलाई विभागों का कामकाज नहीं देख रहे हो लेकिन मंतरी के हैसे से दूसरे मंतरियों को लगातार नोटशीट भेज रहे हैं इस्तिफा दिनने के बाद भी वे लगातार अलगलग विभागों के मंतरियों को अब तक सौसे ज़्यादा नोटशीट लिख चुके हैं सबसे ज़्यादा नोटशीट पंचाहिध राज मंतरी मदन दिलावर को बेजी गई किरोडिलाल मिना इन दिनों चर्चा में हैं दो दिन पहले भाजपा प्रदेशा देक्ष ने कहा था कि मिना जल्द ही मंतरी पत का काम समालेंगे वहीं सोभार कुग किरोडिलाल मिना ने गंगापुर सवाई मादवपुर में पानी भरे हिलाखो का हवाई सर्वेक्षन करने के लिए हेलिकॉप्टर मांगा था लेकिन अधिकारियों ने मना कर दिया मंगलवार कुक किरोडिलाल ने कुछ देर के लिए सोशल मीडिया पर कैबिनेट मनेश्टर लिखा और फिर हटा दिया नियम के अनुसार कोई भी मंतरी किसी कर्मचारी के तबादलों की सिफारिश करने के लिए दूसरे मंतरी को डिजायर नहीं बेज सकते इसके लिए नोटशीट ही लिखने होती है विदायक इसके लिए डिजायर लिख सकते हैं किरोडी ने शिक्षावे अन्य विबागों में तबादलों की सिफारिश से जुड़ी नोटशीट भी मंतरियों को भेजी है फिलाल देश्वर दुने की तमाम बड़ी कब रोक लेता ही बने रही हमारे साथ नमस्खार